ओम शांति। आज 18 जनवरी 2024 है। आज का दिन बहुत ही विशेष दिन है, क्योंकि आज का दिन वरदानी दिन है, समर्थी दिवस है, सर्वसंपन्न होने का दिवस है। क्योंकि आज के ही दिन 18 जनवरी 1969 को ब्रह्मा बाबा अव्यक्त हुए, अर्थात अपनी संपूर्ण कर्मातीत स्थिति को प्राप्त हुए। इसीलिए आज के दिन को स्मृति दिवस सो समर्थी दिवस कहते हैं। तो आज के दिन बाबा की स्मृति में एक और विशेषता को याद करते हैं कि कर्म योगी ब्रह्मा बाबा थे। तो आज का Slogan कर्म योगी क्या है, इस पर है। आइए सुनते हैं आज का विशेष Slogan. हर कर्म में कर्म और योग का अनुभव होना ही कर्म योग है। दुनिया में जो अनेक प्रकार के योग सिखाए जाते हैं, उसमें कर्म अलग होता है और योग अलग होता है। कर्म के समय कर्म और योग के समय योग। परंतु राजयोग की विद्या जो स्वयं शिव बाबा ने ब्रह्मा तन में आकर के दिए हैं, वो राजयोग कर्म योग भी कहलाते हैं। और कर्म योग अर्थात हर कर्म योग युक्त और युक्ति युक्त होकर के करे। हर कर्म में योग शामिल हो, योग में कर्म शामिल हो। ऐसा नहीं अलग हो जाए दोनों, कर्म अलग योग अलग, ऐसा नहीं होता है। ऐसा भी नहीं कि जब हम योग में बैठे तो कर्म भूल जाए और जब हम कर्म करने लगे तो योग साधारण हो जाए। योग में जब हम बैठे तो मन करे कि योग में ही बैठा रहे और कर्म करने का मन ही ना हो, और जब हम कर्म करें तो योग बिल्कुल ही भूल जाए, बाबा से कनेक्शन बुद्धि योग टूट जाए, इसको कर्म योग नहीं कहा जाता। कर्म योग माना कर्म के समय बाबा की याद सदा रहे, ऐसा अनुभव हो कि जैसे बाबा साथ साथ है, बाबा मेरे इस कर्मेंद्रियों द्वारा बाबा कार्य करा रहे हैं, बाबा मेरे कर्म में है और बाबा मेरे मुझे देख रहे हैं। जब इस प्रकार से हम कर्म योगी होकर के कर्म करते हैं तो बाप दादा की ब्लेसिंग्स भी मिलती हैं और अन्य आत्माओं की भी ब्लेसिंग्स मिलती हैं, क्योंकि कर्म और योग का बैलेंस है। और यही ब्लेसिंग फिर से हमें हर कर्म में योग शामिल करने की समर्थी देते हैं। इसीलिए कर्म योग माना वो है जो हर कर्म में योग की अनुभूति हो।
और योग में भी ऐसा नहीं कि सिर्फ योग कर रहे हैं, योग ही कर्म के समान है, अर्थात हम जो योग कर रहे हैं उसमें विकर्म विनाश हो रहे हैं, सर्व मनुष्य आत्माओं को सकाश मिल रहा है, ये भी कर्म ही है, अर्थात सेवा ही है। तो आइए आज 18 जनवरी के दिन स्मृति दिवस, सो समर्थी दिवस के दिन हम कर्म योगी बन करके ब्रह्मा बाप समान कर्मातीत फरिश्ता बनने का पुरुषार्थ करें। ओम शांति।